बहुत सारे त्याग और बलिदान के बाद हमारा देश आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, और फिर चौहत्तर इयर्स के बाद हम लोग आज गुलाम हो गए हैं कोरोना के।
यस,
कोरोना ने हमें गुलाम बना दिया, हर किसी को घर में बंद कर लिया है।
हाँ,
हम सब डरे हुए हैं और पता नहीं कितना त्याग बलिदान इसमें देना पड़ेगा। लेकिन थोड़ा सा टर्म्स एंड कंडीशन रख दिया है कोरोना ने कि अगर आप मास्क लगाते हैं और दो गज की दूरी रखते हैं तो आप मुझसे सेफ हैं।
<laughs>
तो चलिए इस लड़ाई को भी हम लोग जीत लेंगे।
यस,
अभी हम लोग पंद्रह अगस्त को सेलिब्रेट करने के लिए जा रहे हैं यहाँ के पटेल फील्ड में। देखते हैं वहाँ पे फ्लैग होस्टिंग का कार्यक्रम चल रहा है कि नहीं चल रहा है। वैसे चलना तो चाहिए, लेकिन देखते हैं। और इनको भी थोड़ा दिखाते हैं समस्तीपुर में कितना बढ़िया सेलिब्रेशन होता है।
<laughs> चलिए देखते हैं। फिफ्टीन ऑफ अगस्त हमारा इंडिपेंडेंस डे, और इस दिन जो धूम मस्ती थी, जो रौनक होती थी सड़कों पे, गलियों में, मोहल्लों में, वो रौनक अभी नहीं है। बिल्कुल सन्नाटा पड़ा, नहीं तो हर जगह हर गली में गाना बजना शुरू हो जाता था। देशभक्ति गीत से पूरा मतलब एरिया गूंज उठता था, मगर अभी कोई गाना नहीं बज रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, पता ही नहीं चल रहा है कि आज इंडिपेंडेंस डे है। और हम लोग छोटे थे तो स्कूल जाया करते थे, स्कूल में हमें मिठाई के पैकेट्स मिला करते थे, परेड में बहुत कुछ होता था।
जलेबी मिल रहा है, जलेबी।
<laughs> हमें जलेबी तो नहीं मिलता था, मगर मिठाई मिलती थी, पैकेट मिलता था।
तो हम लोग पटेल मैदान गए तो ज़रूर, लेकिन वहाँ पे एंट्री अलाउ नहीं था बाहर वाले लोगों का, तो नहीं देख पाए हम लोग।
नहीं,
कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम। इस बार थोड़ा प्रॉब्लम है तो हम लोग सिर्फ घूम के वापस आ गए।
<laughs> हाँ,
रास्ते में जलेबी चल रहा था, जलेबी लेके आ गए। पंद्रह अगस्त का मज़ा तो उसी में है, जलेबी खाए। अब लोग जलेबी कम खाते हैं, लेकिन फिर भी मज़ा आता है। और अभी अभी ये कुरियर लेके आया है, हमारा कुरियर आ चुका है। एक कुरियर मैंने मंगाया था, क्या आया है दिखाओ। ये आया है, बहुत लंबा सामान है ना, अभी मैं दिखाता हूँ इसमें क्या है। क्या है वेदिका वहाँ पे?
फ्रॉग है,
फ्रॉग है, स्नेल है, स्नेल
और वो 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 देखो चल रहा है जो स्नेल,
स्नेल भी और फ्रॉग भी, स्नेक।
स्नेल है ना।
और ये दोनों स्नेल देखने में ही परेशान है, वो बेचारा अपना धीरे धीरे चले जा रहा है। ये देखिए,
ए मम्मी पास मत ले जाओ कपड़ों को।
क्या हुआ, उससे डर लगता है तुमको?
<laughs> देखिए कैसे चले जा रहा है।
अरे मम्मी पास मत ले जाओ, वो डर जाएगा, वो डर जाएगा।
क्यों, क्या हुआ?
वो डर जाएगा।
अच्छा, वो डर जाएगा, वेदिका नहीं डर रही है बिल्कुल, वो डर जाएगा।
वो
एक वहां चले जा रहा है उस जगह पे, और एक यहाँ पे है, और एक यहाँ पे है, ये देखिए, और एक वो दीवार पे भी है।
कहाँ कुछ। अरे हाँ,
ढेर सारा है यहाँ पे तो।
अरे
बच्चों को ये जू की तरह लग रहा है, बताओ।
हाँ।
<laughs> अरे इसके पेड़ के ऊपर स्नेल चल रहे हैं ढेर सारे। तो ये दो चीज़ मैंने मंगाया। ये हमारा वाइपर है जो बहुत दिन से हमारा प्रॉब्लम था, वाइपर आगे साफ नहीं कर रहा था, और एक ये tyre inflator, ये तो मैंने पहले मंगाया था कोलकाता में,
यस। हाँ हाँ, जो आपने हमारा पटना वाला वीडियो अगर देखा है तो उसमें देखा होगा कि घर से जैसे ही हम लोग निकलने वाले थे, हाँ निकलने वाले थे तो हमारा टायर का हवा निकल चुका था।
आई बटन में दे दूंगा।
तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो आई बटन में वीडियो का लिंक होगा, तो वो जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। और ठीक वैसे ही जब हम लोग कोलकाता से वापस बिहार आ रहे थे तो घर से निकलते ही पता चला कि टायर का हवा बिल्कुल निकल चुका है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी, उस समय हमारे बहुत काम आया। तो इसका भी
मैंने पटना ट्रिप के बाद जब कोलकाता पहुंचा था तो मैंने ये tyre inflator खरीदा था, वहाँ कोलकाता में ही खरीदा था कांचरापाड़ा में, और वो बहुत ज़रूरत के टाइम पे आया है।
हम्म हाँ हम्म
मुझे लगता है एक आगे वाले राइट साइड के टायर में कुछ प्रॉब्लम है, हवा निकल जाता है, कुछ पंक्चर चेक कराता हूँ तो बोलता है पंक्चर नहीं है, तो अभी मुझे ठीक से जाके चेक करना पड़ेगा।
हाँ हाँ चेक कराना पड़ेगा। नहीं है।
लेकिन इमरजेंसी के टाइम में ये बहुत, जब ट्यूबलेस टायर होता है ना तो उसमें हवा डाल दो तो अच्छा चल जाता है, लेकिन तब से हवा डाला अभी तक निकला नहीं है।
हाँ, निकला नहीं है।
तो ये इमरजेंसी के टाइम में सुबह सुबह पाँच बजे मुझे काम आया था, उस समय मैं कहीं खोज भी नहीं पाता।
हाँ हाँ, वहाँ पे वहाँ पे कभी उस समय उस टाइम वो टाइम ऐसा होता है कि उस समय कोई मैकेनिक भी नहीं मिलता है और कुछ ऐसा अ, सुविधा नहीं मिल पाती है।
तो अभी मैं सबसे पहले कार वाइपर को लगाता हूँ, उसके बाद इस tyre inflator से भी हवा भर के दिखाता हूँ आप लोगों को, क्योंकि मुझे समझता हूँ वो ज़रूरी है, जो लोग कार यूज़ करते हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है।
यस। हाँ।
तो इसलिए मैंने सोचा इसका वीडियो ही बना दिया है ताकि आप लोग भी देखें, जिनको ज़रूरत होगा वो देखेंगे, उनको पता चलेगा क्या क्या मिलता है इसमें, और जिनको ज़रूरत होगा लिंक नीचे होगा, परचेज कर लेंगे।
यस। हाँ, लिंक नीचे दिया रहेगा अमेजन के तो।
और ऐसा ही नहीं है सिर्फ अमेज़न, ये मेरा अमेजन बेसिक का है, अब बहुत सारे ब्रांड्स के आते हैं, आप उसमें चेक कर सकते हैं, जो भी ब्रांड्स आपको पसंद आए आप ले सकते हैं।
हम्म
आ, बाकी अभी मैं दिखाता हूँ इसका दोनों का।
चलिए।
चलिए सबसे पहले कार को निकालते हैं, थोड़ा पीछे करते हैं, उसके बाद सबसे पहले वाइपर को लगाते हैं और फिर आगे का प्रोसेस करते हैं।
हम्म
बच्चे तो मज़े कर रहे हैं उस स्नेल के साथ और उस छिपकली के साथ, देख रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। तुमको भी मज़ा आ रहा है क्या?
हाँ हाँ
<laughs> तो तुम्हें मज़ा आ रहा है। तो मैंने कार को निकाल लिया है वाइपर लगाने के लिए। वाइपर को सबसे पहले खोल लूँ, अभी तक पैक है, मैंने देखा भी नहीं है कि इसके अंदर कैसा है। टूटा फूटा तो अमेजन ने भेज नहीं दिया। इतनी खतरनाक unboxing आप लोगों ने नहीं देखी होगी।
वापस भी नहीं होगा अब ये।
ये लो, ये दो निकल गए, दो वाइपर, एक ये लेफ्ट वाला, एक राइट वाला।
नीचे से भी।
अब ये दो अपनी गाड़ी के साइज़ के हिसाब से, इसके साइज़ के हिसाब से मिलता है। जैसे जितने इंचेस के हैं, ये एक बीस इंच, इक्कीस इंच, बाईस इंच, सोलह इंच, पंद्रह इंच, इस तरह का होता है। तो अपने गाड़ी का साइज़ देख ले, जो भी कार है आपके पास उसके हिसाब से आप मंगा सकते हैं। अमेजन पे हर साइज़ का मिल जाता है, हर ब्रांड का मिल जाता है। कोई ज़रूरी नहीं कि आप हमारे ही ब्रांड का लें, आपको जो अच्छा लगता है वो लें। और कुछ बेसिक चीज़ें अपने घर पर भी ठीक कर लें, हर चीज़ के लिए गैराज पर न जाएँ। ये समझ मुझे अभी आया। ये बाईस इंच का है, फिट होगा मेरे गाड़ी में?
मैंने बिना नापे मंगा लिया था, लेकिन अब आप लोगों को एक्सपीरियंस दे रहा हूँ कि मंगा लीजिए, इसको इसको माप करके मंगाइएगा। चलिए अब इसको लगाते हैं। लगाना अभी फर्स्ट टाइम मैं कर रहा हूँ, आप लोगों को दिखा रहा हूँ। यहाँ पे क्लिप होता है और इसको हम लोग दबाते हैं, तो ये ये क्लिप मैंने निकाल लिया। यहाँ पर इसको प्रेस करके बस नीचे पुश किया, ये बाहर आ गया। और अब इसमें नया वाला लगाते हैं।
यस, फाइनली लग चुका है।
लग गया।
बहुत।
अब बहुत इजी था, बस हमें पता नहीं था।
अब दूसरा वाला निकल रहा है।
इसको हटा, इसको निकालेंगे। ये ये जो है इसको इस इसमें होल में घुसा के इसको नीचे की तरफ लाएंगे बिल्कुल लास्ट पॉइंट पे, और उसके इसको
हम्म हाँ, ठक से आवाज करेगा।
ये लॉक हो जाएगा।
हम्म
हो गया।
नहीं, हाँ, बहुत ही इजी है, बहुत इजी है।
नहीं हुआ, ये लॉक हो गया। बहुत इजी है, बस एक बार समझना है। आराम से वाइपर खरीदिए और चेंज कीजिए बिना किसी टेंशन के। अब चेक कर लेते हैं सही काम कर रहा है नहीं कर रहा है।
तो चलते हैं गाड़ी के अंदर।
तो चलिए टेस्ट करें हमारा वाइपर काम कर रहा है नहीं कर रहा है।
यस,
हैं? चलिए थोड़ा सा कैमरा को आगे की तरफ कीजिए और दिखाइए। मैं थोड़ा ओ आ आ कर रहा है ऐसा।
वाह, हाँ,
ओह my God, मस्त काम कर रहा है, मक्खन बढ़िया। खुद से लगा लिया भाई, साढ़े चार सौ रुपये में काम हो गया मेरा। अभी मैं इसको सर्विस सेंटर में लेके जाता ना तो हजार रुपये कम से कम लेते वो लोग। मस्त, कुछ चीज़ें घर पे कर लेनी चाहिए जो पॉसिबल हो, ज़्यादा मुश्किल नहीं।
<laughs>
ज़्यादा घुसेंगे तो फिर जिसका काम उसी को सजा दे, और करे तो समझ जाओ।
ठेंगा बाजे।
मैंने बिना साइज़ देखे हुए मंगाया था और बढ़िया काम कर रहा है। और मैंने सिर्फ देखा था honda amaze में सूट करेगा नहीं करेगा, तो मेरे में इन पर मस्त मैच कर गया। अब ऐसे हर गाड़ी का साइज़ होता है, आप अपना एक बार साइज़ देख ले वाइपर का और उस हिसाब से मंगाएं। लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, आपको जो पसंद आए वो परचेज कीजिए। तो चलिए अब इस tyre inflator को देखते हैं कैसे काम करता है। सबसे पहले इसको तो हमने खोला हुआ, unboxing किया हुआ है, चलिए दिखाते हैं unboxing आपको।
ये खुला हुआ है, ये जो बैग दिया है बहुत छोटा दिया है अमेजन भाई साहब ने। और ये दो, एक एक तो फ्यूज है और ये फुटबॉल में हवा डालना हो और आ, कुछ साइकिल वाइकिल में हवा डालना हो उसके लिए।
साइकिल
बाकी मैनुअल्स वगैरह दिया हुआ है, तो मैनुअल्स वगैरह क्या करना है, इसको इसको उसको अंदर रखो।
इसको रख दो अंदर।
वैसे इस, अगर आप इस अमेजन अमेजन अगर आप अमेजन बेसिक का लेते हैं तो उस डब्बे को हमेशा अपने साथ रखिए, क्योंकि उसी डब्बे में आप ठीक से रख सकते हैं। क्योंकि ये वाला जो बैग है ना बिल्कुल साइज का, इसमें इसमें अगर आप डालते हैं तो फिर निकालने और डालने में बहुत दिक्कत परेशानी हुई। मैं मेरे चारों टायर में पहले नाइट्रोजन था, ये नाइट्रोजन तो डालेगा नहीं, लेकिन ये वाला टायर मेरा ख़राब हुआ था तो उसमें अभी नॉर्मल हवा है। तो मैं क्या करता हूँ, इसका हवा निकालता हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए और फिर से इससे डालता हूँ ताकि आप लोग देख सकें इसमें हवा डाल पाता है या नहीं पाता। लगाते हैं इसमें पावर पावर लगाते हैं, इसमें पावर आ चुका है। एक बार एक बार इसकी लेंथ लेंथ मैं दिखा देता हूँ कहाँ तक ये जा सकता है। तो ये मैं वहाँ पावर लगा कर देखिए, ये टायर मेरा पीछे वाला टायर, मेरी honda amaze कार है, तो इससे लंबी कार भी होगी तो उसमें भी आराम से हवा डाल सकते हैं। ओह लाइट जल गया, वाह।
हम्म, लाइट जल गया, ये लाल जल गया।
ओह दो तरह का लाइट दिया हुआ है, बढ़िया। ये अभी मैं हवा निकाल रहा हूँ, हल्का सा प्रेशर दे करके हवा आ रहा है बाहर का। अब लगभग मैंने पूरा हवा निकाल दिया। अब इसमें लगाता हूँ, इसमें दिखाएगा कितना टायर का प्रेशर है अभी तक। तो इसको अभी लगाता हूँ मैं। थर्टी टू पॉइंट फाइव मैंने सेट कर दिया है। अब यहाँ से मैं पावर ऑन करता हूँ। रेडी, थर्टी टू पॉइंट five पे आके ये रुक गया और मेरा काम हो गया। दो से तीन मिनट लगा मुझे, मेरा पूरा टायर फुल हो गया। तो एक एक करके सब में डाल सकते हैं। कहते हैं दस मिनट से ज़्यादा कंटिन्यू नहीं चलाना है, तो थोड़ा वेट करके सब में डाल सकते हैं। और अपना वाइपर भी लगा लिया और इन सबों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया।
वाइपर भी चेंज हो गया।
कोई ज़रूरी नहीं है कि आप यही खरीदें, आप जा करके अमेजन पे चेक करें, जो भी आपको अच्छा लगे वो परचेज़ कीजिए, अपने हिसाब से अपना एनालाइज कीजिए।
यस, कुछ भी खरीद सकते हैं
और मिलते हैं अगली वीडियो में, चलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ साथ हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए।
प्लीज़, और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।
तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay bye.
Bye bye.